नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Aaj Jharkhand band, हेमंत सोरेन की दो नीतियों को लेकर विरोध। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने फरवरी महीने के 27 तारीख को बोकारो और धनबाद से भोजपुरी मगही को क्षेत्रीय भाषा से हटाने का फैसला किया था। अब इसको लेकर अखिल भारतीय भोजपुरी मगही मैथिली अंगिका मंच के बैनर तले रविवार को Jharkhand बंद की चेतावनी दी है। साथ ही हेमंत सोरेन की दो नीतियों को लेकर विरोध किया जाएगा। अखिल भारतीय भोजपुरी मगही मैथिली अंगिका मंच के बैनर तले 28 संगठनों का हरमू विद्यानगर में प्रतिकार सभा संपन्न हुआ। सभा में कहा गया कि हेमंत सरकार द्वारा बोकारो धनबाद से भोजपुरी मगही को क्षेत्रीय भाषा से हटाने के हिटलशाही फैसले के खिलाफ एवं 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति का आधारहीन मांग के विरोध में तथा Jharkhand के सभी जिलों में उर्दू के तर्ज पर भोजपुरी, मगही, मैथिली, अंगिका एवं हिंदी को क्षेत्रीय भाषा में शामिल करने की मांग करते हुए 6 मार्च को Jharkhand बंद किया जाएगा। पारा शिक्षकों के मानदेय मद से पाँच प्रतिशत की कटौती। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने Jharkhand शिक्षा परियोजना को पत्र लिखकर पारा शिक्षकों के मानदेय मद में राशि कटौती की बात कही है। इसी माह केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय व स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के अधिकारियों की बैठक होगी। बैठक समग्र शिक्षा अभियान के वित्तीय वर्ष 2021-22 बजट को स्वीकृति देने को लेकर होगी। बैठक के पूर्व केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने Jharkhand शिक्षा परियोजना को पत्र भी लिखा है, जिसमें पारा शिक्षकों के मानदेय में अगले वित्तीय वर्ष से वर्तमान वित्तीय वर्ष की तुलना में पाँच प्रतिशत राशि कम देने की बात कही गई है। पंचायत चुनाव की हरी झंडी मिलते ही तैयारियां तेज। राज्य सरकार से हरी झंडी मिलने के बाद पंचायत चुनाव को तैयारी फिर जोर पकड़ने लगी है। कोडरमा में चुनाव को लेकर ग्यारह बूथ बनाए गए हैं। इसका भौतिक सत्यापन प्रखंड के अधिकारी कर रहे हैं। वहीं नए वोटर लिस्ट को बूथ वाइज अलग किया जा रहा है। इसके लिए सभी बीडीओ को दिशा निर्देश भी दिया गया है। सभी बूथ के लिए प्रपत्र दिए गए हैं, जिसमें निर्वाचन आयोग द्वारा अनुमोदित महिला, पुरुष व अन्य वोटरों की सूची मांगी गई है। चुनाव को लेकर चौदह कोषांगों का गठन भी किया गया है, जिसे पूरी तरह सक्रिय किया जा रहा है। नेतरहाट स्कूल प्रवेश परीक्षा रविवार को। नेतरहाट आवासीय विद्यालय में कक्षा छः में नामांकन के लिए प्रवेश परीक्षा रविवार को प्रमंडल मुख्यालयों के छह केंद्रों पर आयोजित की जाएगी। इस परीक्षा के लिए चार प्रमंडलों के लिए एक एक तथा उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल के लिए दो केंद्र बनाए गए हैं। इसमें लगभग 2000 छात्र शामिल होंगे।
यह प्रवेश परीक्षा सुबह 10 बजे से दोपहर साढ़े बारह बजे तक होगी, जिसमें 100 अंकों के वस्तुनिष्ठ एवं विषयनिष्ठ दोनों प्रकार के प्रश्न हिंदी, गणित, विज्ञान, सामान्य ज्ञान तथा मानसिक योग्यता से प्रश्न पूछे जाएंगे। 40 अंकों के वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे, जिनमें मानसिक योग्यता के 20 तथा अन्य चार विषयों से पाँच पाँच अंकों के प्रश्न शामिल हैं। 60 अंकों के विषयनिष्ठ प्रश्न हिंदी, गणित, विज्ञान तथा सामान्य ज्ञान से भी होंगे। Jharkhand में बेरोजगारी भत्ता पर बोले श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता। Jharkhand के श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने कहा है कि अप्रैल 2022 से युवकों को बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। यह राशि पाँच और सात हज़ार रुपये होगी। कुछ तकनीकी वजहों से इसमें विलंब हो रही थी। श्रम मंत्री ने ये जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि मार्च 2021 में हुई कैबिनेट की बैठक में ही बेरोजगारी भत्ता का प्रस्ताव पारित हो गया था। मुख्यमंत्री प्रोत्साहन योजना के तहत बेरोजगारों को भत्ता दिया जाएगा। Jharkhand में बेरोजगारी भत्ता के सवाल पर श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने कहा कि बेरोजगारी भत्ता के मापदंड को अंतिम रूप नहीं दिया गया है। पाँच से सात हज़ार रुपये का भत्ता दिया जाएगा। मार्च 2021 में हुई बैठक में बेरोजगारी भत्ता का प्रस्ताव पारित हो गया था। ड्राइविंग लाइसेंस ऑनलाइन के लिए करें आवेदन। ड्राइविंग लाइसेंस को मैनुअल से स्मार्ट कार्ड में बदलने के लिए बैकलॉग एंट्री 15 मार्च के बाद नहीं हो सकेगी। इसके लिए डीटीओ ने 12 मार्च तक का समय दिया है। इसके लिए रांची जिला परिवहन कार्यालय में हर दिन 60 से 70 आवेदन आ रहे हैं। उन्नीस फरवरी से अब तक कार्यालय को कुल नौ सौ उनसठ से अधिक आवेदन मिले हैं। इसमें शुक्रवार तक लगभग 200 आवेदन लंबित थे। Ranchi के जिला परिवहन पदाधिकारी प्रवीण कुमार प्रकाश ने बताया कि ड्राइविंग लाइसेंस को मैनुअल से स्मार्ट कार्ड में बदला जा रहा है। आप भी अपने ड्राइविंग लाइसेंस को मैनुअल से स्मार्ट कार्ड में बदलना चाहते हैं तो जल्द से जल्द आवेदन करें। बैकलॉग एंट्री 15 मार्च के बाद नहीं हो सकेगी। इसके लिए 12 मार्च तक का समय दिया गया है। यूक्रेन से लौटी उर्मिला ने मोदी सरकार को दिया धन्यवाद। Jharkhand की राजधानी Ranchi से सटे लोहरदगा जिला की उर्मिला मेडिकल की पढ़ाई करने के लिए यूक्रेन गई थी। भारत सरकार के ऑपरेशन गंगा के तहत वह शनिवार को अपने परिवार से मिल पाई। उर्मिला ने कहा कि भारत सरकार के प्रयासों से ही यूक्रेन में फंसे लोग भारत लौट पा रहे हैं। उर्मिला ने कहा कि भारत आकर ऐसा महसूस हो रहा मानो नई जिंदगी मिल गई है। बता दें, लोहरदगा के पतरा टोली निवासी राजेश कुमार साहू की पुत्री उर्मिला यूक्रेन में मेडिकल प्रथम वर्ष की छात्रा थी। इंजीनियरिंग कॉलेज बीआईटी सिंदरी होगा विकसित। Jharkhand का एकमात्र सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज बीआईटी सिंदरी का विकास अब institute of chemical technology Mumbai की तर्ज पर किया जाएगा। आईआईटी कानपुर की तीन सदस्यीय टीम ने बीआईटी सिंदरी का निरीक्षण कर उच्च व तकनीकी शिक्षा विभाग को अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। इसमें कमेटी ने बीआईटी सिंदरी के स्वर्णिम इतिहास को देखते हुए इसके सर्वांगीण विकास पर ध्यान देने की बात कही। संस्था में समुचित फैकल्टी सहित आधारभूत संरचना के विकास व स्वायत्तता पर ध्यान देने की बात कही गई है। एनटीपीसी में पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय को मिलेगा रोजगार। एनटीपीसी के केरेडारी चट्टी बरियातू कोल परियोजनाओं में पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय लोगों को रोजगार दिया जाएगा। परियोजना क्षेत्र के कार्यों में स्थानीय को पहले प्राथमिकता दी जाएगी। हर घर से एक परिवार को नौकरी दी जाएगी। ये बातें केरेडारी चट्टी बरियातू परियोजना प्रमुख एस के सिन्हा ने सिकरी साइट कार्यालय में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही। श्री सिन्हा ने कहा कि केरेडारी में कोयला खनन का दो प्रोजेक्ट है। कैंडी परियोजना 6.6 किलोमीटर स्क्वायर है, जिसमें 2360 एकड़ भूमि है। इसमें 1560 एकड़ का अधिग्रहण किया गया है। Jharkhand में कोरोना के 20 नए केस मिले हैं, जबकि 75 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या दो सौ उनहत्तर है। भारत में इक्यावन सौ अड़तीस नए केस मिले हैं, जबकि अट्ठासी सौ अड़तीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या सत्तावन हज़ार तीन सौ नौ है। आठ मार्च को रिम्स कर्मचारी करेंगे निदेशक का घेराव। रिम्स अराजपत्रित कर्मचारी संघ की बैठक शनिवार को रिम्स परिसर में हुई। कर्मचारियों ने रिम्स प्रबंधन के तानाशाही रवैया को लेकर निंदा किया। संघ के लोगों ने बताया कि रिम्स निदेशक को बार बार अवगत कराया गया है कि कर्मचारियों के वेतन से कटौती करना वित्तीय नियम का उल्लंघन है। कर्मचारियों ने रिम्स कर्मचारियों का एम्स के अनुरूप वेतन एवं प्रोन्नति का लाभ ईपीएफओ कार्यालय को रिम्स द्वारा ईसीआर फाइल भेजने की मांग की है। Ranchi नियोजनालय में निजी क्षेत्र में नियुक्ति के लिए भर्ती कैंप नौ से। राजधानी में चार निजी कंपनियों में 528 अभ्यर्थियों को नौकरी मिलेगी। इसके लिए अवर प्रादेशिक नियोजनालय सह मॉडल करियर सेंटर Ranchi में 9 और 10 मार्च को दो दिवसीय भर्ती कैंप का आयोजन किया गया है। सुबह साढ़े दस बजे से चार बजे तक चलने वाले इस कैंप में योग्य उम्मीदवारों को अपना रजिस्ट्रेशन अपने निकटतम नियोजनालय में ऑनलाइन कराना होगा। पूर्व से जो उम्मीदवार रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं, उन्हें पुनः रजिस्ट्रेशन नहीं कराना होगा। भर्ती कैंप को लेकर अवर प्रादेशिक नियोजनालय के नियोजन पदाधिकारी ने कहा है कि रिक्त निजी क्षेत्र की है, इसलिए चयन प्रक्रिया में नियोजनालय का किसी भी प्रकार का हस्तक्षेप नहीं होगा। नौ से काला बिला लगाकर काम करेंगे पुलिसकर्मी। Jharkhand पुलिस मेंस एसोसिएशन अपनी उन्नीस सूत्री मांगों के समर्थन में चरणबद्ध आंदोलन करने की घोषणा की है। प्रथम चरण में आरक्षी एवं हवलदार 9 से 11 मार्च तक काला बिला लगाकर कार्य करेंगे। इसके बाद पुलिसकर्मी 21 मार्च को सामूहिक उपवास करेंगे। 31 मार्च को शांतिपूर्ण ढंग से धरना और 14 अप्रैल से पाँच दिवसीय सामूहिक अवकाश करेंगे। एसोसिएशन के महामंत्री रमेश उरांव ने इस संबंध में विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो को पत्र सौंपा है। पत्र में कहा गया है कि 20 दिनों का क्षतिपूर्ति अवकाश, एक माह का अतिरिक्त वेतन, सातवें वेतन के अनुरूप वर्दी, राशन, धुलाई और जवानों को बेहतर इलाज के लिए मेडिक्लेम की व्यवस्था करने, बहाल जवानों के लिए पुरानी पेंशन योजना लागू करने, जवानों को आठ घंटे की ड्यूटी, साप्ताहिक अवकाश, जवानों को बच्चों को शिक्षा का खर्च देने आदि की मांग की गई है। वित्त रहित शिक्षकों की मांगों पर कार्रवाई को सीएम ने दिया निर्देश। वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा के प्रतिनिधियों की शुक्रवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से Jharkhand विधानसभा के उनके कक्ष में वार्ता हुई। मुख्यमंत्री ने वार्ता के बाद मोर्चा के विभिन्न मांगों को पुराना मामला बताया, साथ ही अपने सचिव विनय चौबे को आवश्यक कार्रवाई करने का निर्देश दिया और इसके दस्तावेज देने को कहा। Jharkhand में मध्याह्न भोजन से वंचित तैंतीस लाख इकतालीस हजार बच्चों को मिलेगा फूड पैकेट। Jharkhand में कोरोना संक्रमण की वजह से स्कूलों के बंद रहने से मध्याह्न भोजन से वंचित छात्रों को निर्धारित अवधि की खाद्य सामग्री एक मुफ्त दिए जाने की तैयारी है। क्षतिपूर्ति के तौर पर यह सामग्री एक अप्रैल 2021 से 31 जनवरी 2022 तक की अवधि के लिए कुकिंग कॉस्ट के बदले फूड पैकेट बनाकर दी जाएगी। पैकेट में दाल, मसाला, नमक, तेल आदि रहेंगे। Jharkhand मध्याह्न भोजन प्राधिकरण ने तैंतीस लाख इकतालीस हज़ार पच्चीस बच्चों को 206 दिनों के लिए फूड पैकेट उपलब्ध कराने को लेकर टेंडर की प्रक्रिया शुरू कर दी है। हजारीबाग में बाइक चोरी करते गिरफ्तार 25 वर्षीय पेलावल निवासी अमन खान उर्फ जियान खान पिता जिलाल उर्फ जलील खान उर्फ लुटेरन खान शुक्रवार संध्या गुरु गोविंद सिंह रोड में मोटरसाइकिल चोरी करते रंगे हाथ गिरफ्तार किया गया है। रंगे हाथ गिरफ्तार होने के बाद आसपास के लोगों ने उनकी जमकर धुनाई करने के बाद पुलिस को सौंप दिया। गढ़वा में पीएम कुसुम योजना के लाभुकों को चयन में गड़बड़ झाला। प्रधानमंत्री कुसुम योजना गढ़वा जिले में शुरू से ही संदेह के घेरे में रहा है। लाभुक के चयन को ले बिचौलिया द्वारा किसानों से अवैध वसूली किए जाने का मामला उजागर होता रहा है। इस योजना में गड़बड़ झाला का नया मामला सामने आया है, जिससे योजना के तहत लाभुकों के चयन में गड़बड़ी उजागर हो गई है। प्रधानमंत्री कुसुम योजना के तहत खेतों की सिंचाई के लिए सोलर आधारित पंप सेट किसानों को अनुदानित मूल्य पर उपलब्ध कराने के लिए लाभुकों का चयन करने के लिए उप विकास आयुक्त ने सभी प्रखंड विकास पदाधिकारियों को विगत 26 फरवरी 2022 को निर्देश जारी किया था। मगर केतार प्रखंड विकास पदाधिकारी ने पत्र निर्गत होने के दो दिन यानी 28 फरवरी को ही सूची तैयार कर जिला कृषि पदाधिकारी को सौंप दी। नाबालिग से छेड़खानी मामले में जेल अधीक्षक गिरफ्तार। रांची के तुपुदाना ओपी क्षेत्र में तेरह साल की नाबालिग के साथ यौन उत्पीड़न के आरोपित गिरिडीह सेंट्रल जेल के अधीक्षक राजमोहन राजन को आखिरकार शनिवार को गिरफ्तार कर लिया गया।
शुक्रवार को उन्हें हिरासत में ले लिया गया था। पीड़िता के बयान के आधार पर तुपुदाना ओपी में जेल अधीक्षक के खिलाफ यौन उत्पीड़न व protection of children from sexual offences act में प्राथमिकी दर्ज कर ली गई है। जेल अधीक्षक राजमोहन राजन को गिरफ्तार करने के बाद पुलिस ने सदर अस्पताल में उनकी कोविड 19 की जांच कराई। जांच रिपोर्ट निगेटिव आने के बाद ही उन्हें जेल भेजा जा सकेगा। विधायक इरफान अंसारी ने चलाया रिक्शा। शनिवार का दिन Jharkhand के जामताड़ा के लोगों के लिए ऐतिहासिक रहा। वर्षों पुरानी मांग जामताड़ा फ्लाईओवर का उद्घाटन अनूठे अंदाज में हुआ। जामताड़ा से कांग्रेस विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी की उपस्थिति में रिक्शा चालक सपन बाउरी ने फीता काटकर एवं प्रसिद्ध मां चंचला मंदिर के पुजारियों ने नारियल फोड़कर फ्लाईओवर का उद्घाटन किया। Jharkhand में सहकारी समितियों का ढांचा कमजोर, डॉक्टर जी आर. नाबार्ड के अध्यक्ष डॉक्टर जी आर चितला ने Jharkhand में कृषि व संबद्ध क्षेत्र की मौजूदा सुस्ती, चुनौतियों और संभावनाओं पर बेबाकी से अपनी राय रखी। नाबार्ड के क्षेत्रीय कार्यालय में शनिवार को मीडिया से बातचीत में उन्होंने कहा कि Jharkhand में कृषि क्षेत्र में बहुत संभावनाएं हैं, लेकिन क्रेडिट फ्लो कम है। राज्य के सहकारी समितियों के कमजोर ढांचे पर उन्होंने चिंता व्यक्त की। स्पष्ट कहा कि ये नाबार्ड से सस्ता ऋण नहीं ले पा रहे हैं। कोऑपरेटिव बैंकों से नाबार्ड से एक पैसा भी नहीं उठाया है, जबकि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना जैसे राज्य काफ़ी पैसा उठा रहे हैं। उन्होंने नाबार्ड के स्तर से उपलब्ध कराए जा रहे वित्त पोषण की जानकारी भी मीडिया से साझा की। धन्यवाद।